गुरकपूर फैजाबाद खंड स्नादक शेत्र के चिनाओ के लिए MLC देविंड प्रताप सिंग ने भाश्पा प्रत्यासी के अधिकारिक रूप में गुरुवार को आयुक तिन्याले पोहच का नावांकन किया जिसके संबन में भाश्पा की शेत्र अधिक्ष्व मLC जॉक्टर धमीन सिंग ने बताया कि भाश्पा ने गुरकपूर फैजाबाद खंड स्नादक शेत्र के लिए वर्तमान प्रत्यासी देविंड प्रताप सिंग को दुबारा प्रत्यासी बनाया है जिसको कमिशनरी में दाखिल किया गया है बाश्पा हर चुनाओ को उसी गंभीता से लेती है जहां मोदी जी के निर्तित्व में भारत का नाम विदेशों में उचा हुआ है वही योगी जी के निर्तित्व में उत्तर प्रत्यासी देविंड प्रताप सिंग के लिए सभी जाताओं से अपील करना चाहता हूँ जिस प्रकार से आप लोगों ने अन्य चिनौ में भाश्पा प्रतियासी के पक्ष में वोट दिया था उसी प्रकार इस नातक निर्वाचन छेत्र में देवी इंद प्रताप सिंग को भारी मतों से विजई बनाएंगे इस उसर पर प्रस्ता हो कहां बाई अपलोग आगा है ना प्राटी इससे अच्छा पोज नहीं मिलेगा फोटो की चुलोग तुकान मैं हाँ प्राटी वाण के प्रण थाज लागा श्राटी जा प्राटी आंज आगा का इस वाण प्राटी जाओ प्राटी अल एक्राटी है पॉटोकाप लगा दिया हूँ इसे वे बचाप दिया हूँ करी नें, बसुखा है जब है यह जज़ ओकोगों है आखने है आग एता है चीलuckle को अज़ हो जय बज़ कि दोगा आखने पिल्वार जोंक कि दोक्ड़ scientifically है आखने है ज़ा है इन खिर अखना किया मुद्ड़ के इचरा कि अप्सकति एक प्सकति को बारती जनता बार्टी असनातक निर्वाचन छत्र में हमारे प्रत्यासी बिधान परशत के सदसे देवेंदर प्रताप सिंग जी को उना प्रत्यासी बनाया है आज हम सब लोगोंने कमिशनरेट में अपने सिंबल को ये भी सिंबल भारती जनता पार्टी को दाखिल किया है भारती जनता पार्टी हर चुनाव को उसी कम मृत्ता के साथ लेती है जहां मोदी जी के नितुरत में पूरी दुनिया में भारत का मस्तक उचा हुआ है वहीं योगी जी के नितुरत में एक नय भारत का नया उत्तर पर्देश बन रहा है मुझे विश्वास है असनातक निर्वाचन छेत्र में भारती जनता पार्टी के सभी तपस्वी कारिकरता और जनर सामान सभी मद्दातव बंगों से मैं अपील करना चाहता हूँ और विश्वास मुझे है कि भारती जनता पार्टी को जिस प्रकार से सने आशिरबाद आम जनता का लोग सभाक के चुनाओं में मिला है विधान सभाक के चुनाओं में मिला है उसी प्रकार असनातक निर्वाचन छेत्र में भारी मतों से हमारे प्रत्यासी देवेंद बनाएंगे